अब आप देखिए pre GST position क्या था आए एक manufacturer था उसने 1000 रुपीज का समान लिया अपना 10% profit अड़ किया उसके उपर उसने अपना profit लगाया 10% वैट लगाया 10% उससे होल सेलर ने लिया उसने वैट का क्रेडिट ले लिया इसलिए उसको पढ़ा 1210 का उसके उपर उसने अपना profit लगाया 10% फिर उसने लगाया वैट 10% उसको 1464 का पढ़ा ऐसे ही रिटेलर ने उससे लिया रिटेलर ने वैट का क्रेडिट ले लिया ऐसे करके करके consumer को जो पड़ा, वो पड़ा 1611, यह था pre GST, अब आब आते हैं post GST, post GST में भी यह रेजी है, manufacturer ने 1000 रुपीज का लिया, उसने profit लगाया 10% का 1100 का, अब हम GST रेज 20% ले लेते हैं, क्योंकि GST में VAT भी है, exercise भी है, cess भी है, service tax भी है, तो GST 220 हो गया, यहां उसका price पड़ा 1320, यहां फरक क्या आगया, जो wholesaler ने इस पूरे 220 का credit ले लिया, इसलिए wholesaler को भी price 1100 का पड़ा, फिर उसने अपना profit margin लगाया 10%, उसके बाद उसने GST लगाया 20%, यहां price पड़ा 1452, फिर retailer ने यहां पे GST क्लेम कर लिया, और ultimately final price consumer को पड़ा 1597, अब मैं आपको बताते हूं, यह win-win situation कैसे हुई सब के लिए, अब आप देखिए, final price to consumer, pre GST में था 1611, post GST में same product पड़ा 1597, और customer को गेन हुआ 14 rupees, taxes to government थे, pre GST में 256, post GST में 266, government को profit हुआ 10 rupees का, अब आप profit margin of business देखे, यहां भी 10% था, और यहां भी 10% था, लेकिन अब businessman को ना तो C form filing की ज़रूरत है, और ना ही sale tax officers के चक्कर लगाने की, तो problem क्या है business class को, business class को problem है कि पहले वो इस पे deal नहीं करते थे, पहले वो ऐसी पर्ची पे deal करते थे, और अब यह पर्ची उनकी चलने ही रही, क्योंकि वो tax bracket में आ गए है, अब सब लोग WhatsApp पे पुछते हैं, विकास कहा है, विकास इन पर्चियों के नीचे दबा हुआ था, विकास इसमें है, GST के अंदर हमारा विकास